So once again welcome. आपको लास्ट क्लास में यानी कि लास्ट वीडियो में हमने मीनिंग ऑफ Recreation समझाया था कि मीनिंग ऑफ Recreation आपका क्या होता है। आज की क्लास में, आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं आपका कि टाइप्स ऑफ Recreation क्या होते हैं। तो टाइप्स ऑफ Recreation की जब हम बात करते हैं तो ये आपके पैसिव, Active, Indoor और Outdoor अलग-अलग होते हैं। तो सभी को डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज में समझेंगे ताकि आप अगर किसी competitive exam की तैयारी कर रहे हैं तब भी आपके लिए इजी हो, और या फिर आप लिखने वाला कोई भी रिटन एग्जाम की तैयारी, यानी कि आप बैचलर्स में हो या मास्टर्स में हो, अगर आपके सब्जेक्ट में ये है लिखने के लिए तब भी आप इसको इजीली कर सकें। तो सबसे पहली चीज आती है आपका passive Recreation। तो passive Recreation ऐसा Recreation people have no excessive movements in performing the task. तो जितने भी आप टास्क कर रहे हैं, एक्शन कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो उसमें आप एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं हो। जैसे कि आप गाने सुन रहे हो तो आप क्या है, चुपचाप आराम से गाने बैठ के कोई गाना गा रहा है उसको सुन रहे हो, या फिर म्यूजिक जो आपने लगा रखा है उसको सुन रहे हो, ठीक है। सिंगिंग, सिंगिंग में भी जब आप यूज कर रहे हैं तो आप एक्टिवली इतने ज्यादा पार्टिसिपेटेड नहीं है, बस आपकी जीभ काम कर रही है, थोड़ा सा आपका ब्रेन काम कर रहा है उसी तरीके से। जैसे सर्कस देखना, तो सर्कस देखने में बस आपकी आंखें, मतलब जितने भी आपके सेंसरी ऑर्गन्स हैं ये काम कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज है। वॉचिंग मूवीज, जैसे मूवी देख रहे हैं तो, तो आप क्या कर रहे हैं, आराम से बैठे हैं, आपको कोई ऐसा नहीं कि बॉडी का बहुत ज्यादा आपकी एक्सरसाइज हो रही हो। रीडिंग, कोई भी आप रीडिंग कर रहे हैं तो उसमें भी आपका ब्रेन यूज हो रहा है, आंखें यूज हो रही हैं। उसके साथ साथ में आपका प्लेइंग कार्ड्स, जब आप कार्ड्स खेलते हैं या फिर चेस खेल रहे हैं, ठीक है, कुछ भी आप कर रहे हैं, जैसे कि आप कि-, किताब पढ़ रहे हैं, ये चीज जिसमें आपकी पूरी बॉडी की ज्यादा एक्सरसाइज नहीं हो रही है या फिर देखना खाली सुनना उसमें हो रहा है, दैट इज पैसिव। तो इसी तरीके से बोलते हैं Active और पैसिव दो चीज होती हैं। तो पैसिव जब आप किसी और चीज की मदद लेते हैं तो वो भी चीज, तो passive Recreation में वो सारी जिसमें आपका फिजिकल वर्कआउट उतना नहीं हो रहा है जितना Active में होता है। वहीं पे अगर हम Active की बात करें तो Active Recreation क्या होता है, ऐसा Recreation जिसमें आप एक्टिवली पार्टिसिपेटेड होते हो, यानी कि जैसे कोई स्पोर्ट्स हो गया, कोई गेम हो गया, कोई कैंपिंग हो गई, ट्रेकिंग हो गई, ठीक है, या हाइकिंग हो गई, तो आपने क्या किया, आपने फिजिकली तौर पे अपने आप को और ज़्यादा बॉडी को Active किया, यानी कि वहां पर लार्ज मसल ऑफ ग्रुप, आपकी क्वाड्रिसेप्स, हैमस्ट्रिंग या फिर आपके और बॉडी के मसल्स यूज हो रहे हैं, दैट मीन्स वो आपका Active Recreation कहलाता है। तो Active Recreation और passive Recreation, जैसे कि आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो वो Active Recreation है, कहीं कैंपिंग पे है, कोई गेम खेल रहे हैं, चाहे बास्केटबॉल हो, वॉलीबॉल हो, रग्बी हो, फुटबॉल हो या टेनिस हो, ठीक है, या फिर और भी कोई गेम हो, तो वो सारे ही आपके Active Recreation के पार्ट हैं। उसी के साथ साथ में नेक्स्ट आता है आपका Indoor Recreation, यानी कि ऐसे Recreation जो कि आप किसी हॉल के अंदर खेलते हैं, किसी रूम के अंदर खेलते हैं, या ऑडिटोरियम के अंदर, या फिर जिम्नास्टिक्स यानी कि जिम्नेजियम के अंदर, या फिर आप कोई भी एक ऐसे गेम, जैसे कि इसके कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कि जिम्नास्टिक्स, ये हमेशा आपके Indoor हॉल में होता है, जिम्नेजियम में होता है, ठीक है। उसके बाद में जिम्नेजियम जी वाई एम, जिम की फुल फॉर्म अगर हम देखें तो जिम्नेजियम जिम की फुल फॉर्म है, ठीक है। बैडमिंटन हो गया, चेस हो गया, बॉलिंग, बिलियर्ड, स्नूकर, कैरम, इनके बीच में भी डिफरेंस बताऊंगा। बिलियर्ड्स क्या होता है, स्नूकर क्या होता है, और आपने पूल और सुना होगा पूल क्या होता है, इनके बीच में डिफरेंस बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। और कैरम, टेबल टेनिस, ये सारे आपके एग्जाम्पल हैं कुछ, जैसे कि आप ये फोटोज में देख सकते हैं, ये सारे कुछ आपके Indoor, जिनको आप Indoor खेल सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कुछ आप जैसे सर नहीं हम तो क्या करते हैं, हम तो गली में खेलते हैं, हम तो गली में बैडमिंटन खेलते हैं, सर आपने Indoor बोला है, आप खेल रहे हैं लेकिन स्टैंडर्ड तरीके से अगर देखा जाए तो वो Indoor में ही खेला जाता है। तो जितनी भी चीज़ें हैं Indoor Recreation में, जैसे कि ये सारी चीज़ें आपकी, एक तो Indoor हो गया, दूसरा आपका जैसे ये इनमें कुछ डिफरेंस अगर हम बात करें तो इसमें एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा कि क्या-क्या इनके डिफरेंस होते हैं, जैसे कि बॉल में क्या डिफरेंस होता है, इनके स्नूकर में, बिलियर्ड्स में और पूल में क्या डिफरेंस होता है। तो कुछ-कुछ डिफरेंस होते हैं इसमें, जैसे कि कुछ बॉल्स के डिफरेंस होते हैं, ये सारे लिखे हैं, अगर आपको, अ, पढ़ने हैं तो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्स में इतने ज़्यादा पूछे नहीं जाते हैं, तो कुछ टेबल का भी डिफरेंस होता है, हल्का फुल्का रहता है, कुछ रूल्स में भी इसमें डिफरेंस देखा जाता है। तो अगर आपको पढ़ने हैं तो आप पढ़ सकते हैं, वैसे अगर आप बोलेंगे मुझसे तो मैं डेडिकेटेड वीडियो भी इन पे बना दूंगा। नेक्स्ट आपका आता है Outdoor Recreation। Outdoor Recreation क्या होते हैं? वो Recreation एक्टिविटीज जो आप एक बंद दीवार या फिर बंद कमरे में ना करके बाहर करते हैं, उनको हम बा-, बाहर, जैसे कि खुले आसमान में, ठीक है, खुला आसमान एज ए रूफ रहेगा वहां पर। फुटबॉल हो गया, हॉकी हो गया, लॉन टेनिस जिसको हम टेनिस बोलते हैं, लॉन हट गया है, ठीक है, टेनिस बोलते हैं। फिर उसके बाद में आपका साइकिलिंग हो गया, क्रिकेट हो गया, Outdoor एक्टिविटीज हो गया, हेल्थ, और मतलब कि जितनी भी आपके Outdoor एक्टिविटीज होती हैं ये आपको प्रोवाइड करती हैं आपके happiness, strength, mental relaxation, energy, ठीक है, ये सारी ही चीज़ें आप बाहर खेलते हैं। तो जितने भी आपके चार दीवारी से बाहर, एक छत से बाहर हो रहा है, खुले आसमान के बीच में हो रही है, जितनी भी आप जैसे निकल गए पैदल सैर सपाटे के लिए निकल गए, साइकिलिंग के निकल गए, तो ये सारे आपके Outdoor एक्टिविटीज़ हैं। तो इसी के साथ साथ में हमारी जो नेक्स्ट वीडियो है वो Indoor और Outdoor की है, इसकी P-, पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम के मेरे चैनल पे। तो नेक्स्ट हमारी वीडियो उसमें हम डिस्कस करेंगे Recreation के कैरेक्टरिस्टिक्स और प्रिंसिपल्स के बारे में।